जाने क्यों महा कालेश्वर ज्योतरलिंग में हर रोज की जाती है भस्मार्थी? कहा जाता है कि भगवान शिव की पांच तरह से आरती की जाती है, जिसमें सबसे महत्वपून होती है भस्मार्थी. जी हाँ, तेश के बारह जियोतर लिंग में से एक उजयन के महाकालेश्वर जियोतर लिंग में हर रोज भस्मार्ति की जाती है भस्म से ही शिवलिंग का हर रोज श्रिंगार किया जाता है क्या आप जानते हैं कि आखिर हर रोज क्यों भगवान शिव की भसमार्ती की जाती है अगर नहीं तो हम आपको बता रहे हैं इस भसमार्ती का रहस्य पुरानों के मुताबिक काफी सालों पहले उजयन में महराज चंद्रसेन का शासन था वह भगवान शिव के परम उपासक थे वहां की प्रजा भी भगवान शिव को पूजती थी एक बार राजार पुद्मन ने चंद्रसेन के महल पर आक्रमन किया और राक्षस दूशन के जरियेव वहां की प्रजा को बहुत प्रतारित किया प्रजा ने मदद के लिए भगवान शिव से गुहार लगाई, प्रजा की गुहार भगवान शिव ने सुनी और स्वयम दुष्ट राक्षस का वद किया, सिर्फ इतना ही नहीं, भगवान शिव ने दूशन की राक से अपना श्रिंगार किया और वहां हमेशा के लिए वहां बस गए, इस थरह से उस जगह का नाम महाकालेश्वर पड़ा और भसमारती की शुरू हुई ऐसी माननिता है कि भसमारती भगवान शिव को जगाने के लिए की जाती है, यही कारण है कि यहारती महाकालेश्वर में सुबह चार बजे की जाती है